यह है एक 800 का Mobilecooler और यह है 1100 का। अब इसमें कौन सा कूलर है जो आपका फोन को ओवरहीटिंग से बचाएगा? बॉक्स पैकेजिंग दोनों का सेम है, बस प्रो अलग है यहाँ। और 800 वाला कूलर वायरलेस भी चल जाता है और इसमें थ्री स्पीड कंट्रोल्स भी है, लेकिन गेमिंग के टाइम पे ज्यादा ओवरहीट हाँ नहीं होता, थोड़ा कम हो रहा है। अब ये है 1100 का कूलर, साइज में तो बड़ा है और पीछे थर्मल्स भी है और इसे चलाने के लिए ना वायर का जरूरत पड़ेगा ही। वाह क्या मस्त हवा आता है। इसमें कोई स्पीड कंट्रोल यहाँ पे नहीं है, लेकिन गेमिंग के टाइम पे ओवरहीट तो क्या, मेरा फोन तो कोल्ड हो गया। ये इतना कोल्ड होता है ना, ऑलमोस्ट आपको फ्रीजर का फील आएगा। अब ये 800 और 1100 में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, 200-300 रुपए का ही डिफरेंस है। तो मेरे हिसाब से प्रो वर्जन बेटर ऑप्शन रहेगा और आपका स्मार्टफोन को कूल भी रखेगा। सो let me know कि आपको कौन सा मस्त लगा, ये वाला या ये वाला। Also share with your friends जो गेमर्स है। और ऐसे ही कूल वीडियोस के लिए सब्सक्राइब फॉर मोर।